अगर आपके बैंक में UPI के माध्यम से कुछ पैसे आते हैं तो ये साइबर फ्रॉड भी हो सकता है मगर इसको रिपोर्ट करने पर आपका पूरा बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिया जाएगा और यही स्टांडर्ड प्रोटोकॉल है आईए देखते हैं एक ऐसे मामले में किरला हाई कोर्ट का क्या कहना था किरला हाई कोर्ट के जस्टिस देवन रामचंदरन एक बैच अफ पेटिशन्स पर सुनवाई कर रहे थे और उन्होंने बैंक्स को निर्देश दिया कि बैंकों को उन व्यक्तियों के संबन्द में जारी किये गए फ्रीजिंग आदेशों को सीमित करना होगा जिनके खातों में साइबर अपराद के हिस्से के रूप में UPI प्लाटफॉर्म के माध्यम से राशी ट्रांसवर की गई थी जो राशी पुलीस द्वारा बताई भी जाती है जस्टिस रामचंदरन ने ये भी कहा कि वो समझ नहीं पाए कि याचिका करताओं के पूरे बैंक खाते क्यों फ्रीज करने पड़े जबकि मांग पत्र में उनके खातों में जमा की गई सटीक राशी का उलेख है याचिका करताओं ने दावा किया कि उनके खातों को फ्रीज करने के कारण UPI प्रनाली में बिजनिस करने वाले लोगों का भरोसा हिल गया है और इसके लिए सेवगार्ट की मांग की गई कोर्ट ने संबंधित बैंकों को निर्देश दिया कि वे संबंधित याचिका करताओं के खातों पर रोक के आदेश को केवल पुलीस अधिकारियों द्वारा उन्हें जारी किये गए आदेश या मांग पत्र में उलेखित राशी की सीमा तक सीमित रखे पुलीस अधिकारियों को संबंधित बैंकों को ये सूचित करने का निर्देश दिया गया कि क्या याचिका करताओं के खातों को इसी प्रकार फीस करना आवश्यक होगा इस प्रकार याचिका का निप्टारा किया गया ऐसी ताज़ा अपडेट्स के लिए फॉलो करिये लाइव लॉको और बने रही हमारे साथ